नमस्कार दोस्तों, मैं श्रीकांत चौहान आप सभी का ट्रेड टॉक के podcast में स्वागत करता हूँ। आज हम एशियन मार्केट्स में कुछ वीकनेस देख रहे हैं और उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि कल हमने यूएस में नैस्डैक में अच्छी खासी गिरावट देखी और उसका रीज़न ये था कि वहाँ पे जो रेट कट होने की जो आशंकाएँ थी वहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक लगा हुआ है, एक्सपेक्टेशंस थोड़े कम हुए हैं और इसी वजह से जो बॉन्ड यील्ड है वो भी 3.80 से अभी 3.92 की तरफ आ चुका है। और डॉलर इंडेक्स में इजाफा हुआ है, 102 के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है और अगर इन दोनों का कॉम्बिनेशन देखें, डॉलर इंडेक्स और साथ ही साथ 10 year bond yield of US, तो हमें लगता है कि ये इक्विटी मार्केट्स के लिए थोड़ा और भी सेलिंग प्रेशर एक्सेलरेट कर सकता है। गिफ्ट निफ्टी 75 पॉइंट्स नीचे ट्रेड कर रहा है। एशियन मार्केट्स में ऑलरेडी हमने कहा कि वीकनेस है और इसी वजह से हमें लगता है कि मार्केट्स शायद एक बार 21,500 से लेकर 400 के रेंज में आने वाले दिनों में दिख सकते हैं। 21,400 के करीब हमें लगता है कि 20 डेज सिंपल मूविंग एवरेज का सपोर्ट निफ्टी को मिलेगा और बैंक निफ्टी में हमें लगता है कि यहाँ पे भी जो वीकनेस है वो और बढ़ते हुए एक बार 47,300 से लेकर 47,400 के भी लेवल्स बैंक निफ्टी दिखा सकता है। कल के दिन में बैंक निफ्टी लोवेस्ट लेवल्स पे क्लोज हुई है। हायर लेवल्स पे 21,700 से लेकर 800 के रेंज में हमें लगता है कि एक अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग बन सकती है। वहाँ पे हमें केयरफुल रहना काफ़ी ज़रूरी है। जब तक 21,850 के लेवल्स निफ्टी क्रॉस नहीं करता तब तक हमें लगता है कि मार्केट एक कंसोलिडेशन में ट्रेड करते हुए नजर आएगा और बायस डाउनवर्ड हो सकते हैं। साथ ही साथ हमें लगता है कि आ, कुछ एक अदर सेक्टर्स या इंडाइसेस पे अगर फोकस करते हैं तो फार्मा इंडेक्स ने कल के दिन में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया। यहाँ पे हमें लगता है कि परफॉर्मेंस आने वाले दिनों में और भी बेहतर रहेगा। सन फार्मा, सिप्ला इन जैसे स्टॉक्स हमारे वॉच लिस्ट में होने चाहिए। डिविज लेबोरेटरीज ने भी अपने इंपॉर्टेंट पाइवट लेवल को यानी 4000 के लेवल को 4000 के लेवल्स को क्रॉस किया है, तो यहाँ पे भी हमें थोड़ी सी अपवर्ड एक्टिविटी आने वाले दिनों में दिख सकती है। लेकिन मार्केट में जो वीकनेस था वो specifically mid cap IT, bank stocks और कुछ एक ऑटो कंपनीज में था। हमें लगता है कि इन सभी ऑटो कंपनीज में और मिड कैप IT companies में वीकनेस जारी रह सकता है। लेकिन अगर लॉन्ग की पोजीशंस बनानी है तो जैसे कि लार्ज कैप कंपनीज थी रिलायंस इंडस्ट्रीज, एचडीएफसी बैंक और साथ ही साथ विप्रो, इन्फोसिस, यहाँ पे हमें लगता है कि कुछ मोमेंटम तेज़ी का बनेगा। लेकिन उस पर्टिकुलर मोमेंटम के लिए हमें लगता है कि मार्केट को 21,500 के नीचे एक बार जाने की काफ़ी ज़रूरत है, तभी जाके ये करेक्शन कंप्लीट होगा और फिर मार्केट में रिबाउंड बन सकता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप सभी से मैं आज के लिए विदा लेता हूँ और आप सभी के लिए आज का दिन मंगलमय रहे ऐसी कामनाएं करता हूँ। धन्यवाद।